महिलाओं तथा बच्चों से जुड़ी हर समस्या के समाधान के लिए सब्सक्राइब करें Helping Guide Tv को तथा बेल आइकन को दबाएँ ताकि मेरे बनाए हुए लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँच पाएँ। Hello friends, welcome to you Helping Guide TV. Friends, आज की इस वीडियो में मैं कुछ ऐसी एक्सरसाइज बताऊंगी जो शिशु जन्म को काफ़ी सरल और जल्द से जल्द कराने के लिए बहुत सहायक होंगी। शिशु जन्म के समय बहुत तकलीफ व दर्द होता है, जिसे ख़त्म नहीं किया जा सकता, लेकिन काफ़ी हद तक कम किया जा सकता है। आज मैं कुछ ऐसी एक्सरसाइज के बारे में बताऊंगी जो शिशु जन्म को सरल और जल्द करा देंगे। मैंने इससे पहले भी कुछ नॉर्मल डिलीवरी व दर्द कम करने के लिए वीडियो बनाए हैं। यदि आप उनको देखना चाहते हैं तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, या ऊपर दिए गए आई के बटन पर क्लिक करके भी आप उन्हें देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, जब आपको शिशु जन्म का दर्द होने लगे तब आप इन एक्सरसाइज को करें। दोनों पैरों के बल बैठकर यानी उखड़ू बैठकर नीचे की ओर जोर लगाना है। जोर लगाने से बच्चा सर्विक्स की ओर पुश करता है, इसलिए इस क्रिया को बीच-बीच में दोहराते जाएं, क्योंकि डिलीवरी के समय डॉक्टर भी नीचे की ओर पुश करने को कहते हैं। जोर से बाहर की ओर सांस छोड़ें ताकि नीचे की ओर दबाव बने। सांस को अंदर की ओर जोर से ना खींचें। बाहर की ओर जोर से सांस छोड़ने पर बच्चा नीचे की ओर पुश होता है। जल्दी जल्दी टहलें। टहलने से बच्चे में नीचे की ओर आने की गतिविधि होती है और बच्चे का सिर सर्विक्स यानी गर्भाशय के मुख पर दबाव बनाता है, जिससे शिशु जन्म की स्थिति जल्दी ही बन जाती है। सीढ़ियों पर दबाव बनाते हुए नीचे की ओर उतरें, जिससे बच्चे को गर्भाशय में नीचे की ओर खिसकने में मदद मिलती है। यदि आपके पास बर्थ बॉल यानी उछाल बॉल है तो आप उसमें पैर चौड़े करके फैलाकर बैठें, जिससे बच्चे को नीचे की ओर आने में मदद मिलती है। अधिक जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना ना भूलें और Pregnancy तथा बच्चों से रिलेटेड वीडियोस पाने के लिए हमारी चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। Thank you.